नमस्कार दोस्तों जाए हिंदे स्वागत है आप सबी का एक बार फिर से सौफ्ट स्टेडी यूटूब चैनल में मैं हूँ सौरब और एक बार फिर से आपके साथ हूँ एक और नई वीडियो को लेकर तो दोस्तों आज किसी वीडियो में हम बात करने वाले हैं आई टी वीपे के दोवारा कुछ हेड़ कॉंस्टेवल के पदों पर वेकेंसिया निकाली गही है तो इस वेकेंसि के रिगार्डिंग कंप्लीट डिटेल इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मैं प्रोवाइड कराऊंगा तो वीडियो को सुरू से लेकर एंड तक पूरा देखिएगा यदि आप इंट्रेस्टेड हैं तो आप इसमें आविदन कर सकते हैं सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करेंगे फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन या फिर जो क्राइटेरिया है इलिजिविल्टी क्राइटेरिया उसकी बात करेंगे यदि आपका सेलेक्शन होता है तो पे आउट कितना रहेगा सेलरी आपको कितनी दी जाएगी इसके सास्साथ इसमें सेलेक्सन की प्रोस्टेस क्या रही कितने एक्जाम होगे क्या क्या होगा फिजीकल एफिसिंसी टेस्ट होगा रेटन एक्जाम होगाStudent verification होगा medical test होगा सभी पर इस वीडियो में हम बात करेंगे ठीक है तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों वीडियो वार्डर पुलेस फोर्स वैसिकली यह जो इंडो तिबितन वार्डर पुलेस फोर्स है यह सेंटल आमड फोर्सेज के अंतरगत ही आता है और यदि सिलेक्षन होता है तो भारत तिबत की जो सीमा होती है वहीं पर आपको सेवाय देनी होगी आगे चलते हैं वीडियो में और ڈیٹς की बात करते हैं तो जो important लिए करने की जो प्राब में ठीक है 8 जून है और आविधन कर सकते हैं 5 साथ जुलाई रात के बारह 11 बच कर 59 मिनट तक आप भीदन कर सकते हैं 7 जुलाई तक ठीक है ये हुए जोस्तु important die अप्ड़र गरात करते हैं SST के लिए 5 वर्च का OBC के लिए 3 वर्च का X serviceman के लिए यहां पर 3 वर्च का ठीक तो जो maximum age है उसमें आप relaxation category वाइस जो यहां पर relaxation provide करा है उसको भी आप maximum age कर सकते हैं ठीक तो यहां पर हो जाएगा SST में यदि हम 5 वर्च और एड कर देते हूं बात करतें दोस्तों education qualification के तो यदि आपने 12 standard पास कर रखा है यदि आप 12 पास हैं तो इसमें आविदन कर सकते हैं इसके साथ ही साथ आपके पास skill भी होनी चाहिए typing की ठीक है English typing इसमें यदि आपका हो जाता है selection हो जाता है देखिए तो अंत में इसमें एक skill test भी लिया तो education qualification के बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में और यहां पर दोस्तों बात कर लेते हैं फिजीकल standard की फिजीकल standard हम देखिए जो male candidate है male candidate के लिए यहां पर हाइट रखी गई है ht candidate के लिए छोड़ कर ठीक है ht candidate के लिए कुछ relaxation यहां पर provide कराया यहां उसे भी हम देख लेंगे तो यहां पर देखिए जो male candidate है general obc और sc और साथी साथ ews उनके लिए 165 cm रखी गई है female candidate के लिए 155 cm हाइट रखी गई है और male candidate के लिए हाँ पर जो chest की जो chest की रखी गई है हाँ पर criteria तो 77 cm रखा गया है chest होना चाहिए आपका और बिना फुला है और expand करने के बाद मतलब फलाने के बाद 82 cm होना चाहिए ठीक है इसके लावद उस तो ST candidate के लिए देख लेते हैं तो ST candidate के लिए male candidate के लिए 162 cm female candidate के लिए 150 cm और chest के लिए selection process की selection process बताने से पहले मैं आपको इसमें पोश्ट बता दीता हूँ पोश्ट कितनी है तो देखिए इसमें total दोस्तों जो number of post है कितनी है number of post है दोस्तो 248 ठीक है 248 total post है जिसमें head constable की यहाँ पर post रहेगी male candidate के लिए 135 post रहेगी category wise आप यहाँ पर post देख सकते हैं रिजर्ब के लिए 15, SC के लिए 22, SC के लिए 20, OBC के लिए 24 और EWS के लिए चाहुदा post यहाँ पर क्या किया गया है इसके लावा यहाँ पर जो number post है यह दोस्तों LDCE के हैं मतलब यहाँ पर LDCE मतलब जो ऐसे ब्यक्ति जो पहले से भी ITBP में job करते हैं तो यह एक departmental जो है पोश्ट है के वल डिपार्टमेंट वालों के लिए यह रिजर्ब की गई है number ठीक है तो इसे भी आप समझ चुके हों एफिसेंसी टेस्ट आपका होगा ठीक है एफिसेंसी टेस्ट में क्या होगा देखिए सबसे पहले आपकी रेस होगी 1.6 किलोमीटर 1600 मीटर की रेस होगी male candidate के लिए साड़े साथ मिनट में complete करनी होगी long jump और high jump long jump 11 feet कर रहेगा 3 chances में दिया जाएंगे high jump 3 feet कर रहेगा और 3 chances म में दिये जाएंगे सभी के लिए सभी के लिए सभी के लिए ठीक है और female candidate के लिए जो एफिसेंसी टेस्ट की जो यहां पर रखा गई है जो यहां पर criteria रखा गया है 800 meter race होगी 45 minutes में ठीक है 45 seconds में complete करनी होगी long jump high jump 9 feet के आपकी long jump होगी 3 chances दिये जाएंगे और 3 feet के आपकी high jump होगी केवल female candidate के लिए ठीक है यह female candidate का criteria है उपर वाले men's candidate का criteria है ठीक है तो सबसे पहले efficiency test होगा उसके बाद़ में doस्तों physical standard अप तेसे हाइय तो kabul ूगया थीक होगा तो physical standard test होगा ठीक है इसके बाद में दोस्तों क्या करा हो जाएंगा नदि आप फिजिकल standard को pass कर गाए हैं और जो efficiency test है उसे आप पास कर लेते हैं तो इसके बाद में return exam आपका होगा ठीक है return exam 100 marks का होगा सलेवास आप यहाँ पर देख सकते हैं सलेवास में reasoning और arithmetic से यहाँ पर question 30 रहेंगे 30 marks के रहेंगे दो घंटे का यह question पर रहेंगे 120 मिनिट आपको यहाँ पर मिलेंगे दो घंटे में 100 question आपको solve करने होंगे जनरल नौलिज के हाँ पर 25 question होंगे जनरल English के 35 question होंगे और computer knowledge के 10 question होंगे इस प्रकार से मिला का 100 question होंगे 100 marks होंगे यह आपका slave रहेगा return exam का ठीक है 120 मिन्ट का समय मिलेगा यदि आप इसे पास कर लेते हैं तो इसके बाद में skill test होगा जिसमें आपकी टाइपिंग होगी ठीक है होगा इसके बाद में क्या होगा दोस्तों एक medical exam होगा ठीक है medical test होगा और फिर इसके बाद में एक revival medical test होगा ठीक है तो यह आपका qualification qualify होने के बाद होगा यहां पर तो यह हो जाती है आपकी selection process ठीक है इतना सबकुछ होने के बाद में aq final result तयार किया जाएगा जिनका भी selection होगा और आपके घर आपको क्या भे धिया जाएगा आपके घर joining letter यहां पर भिज धिया जाएगा सबकुछ हो गया है इसके बाद में क्या होगा दोस्तों salary ठीक है죠 selection होने के बाद में सेलरी कितनी आपको प्रोवाइड कराई जाएगी तो सेलरी आप देख सकते हैं मिनियमम जो है सेवंध पे आउट यहां पर लागू होगा और मिनियमम रहेगी आपकी 25500 से स्टार्ट होगी और अधिक तम दोस्तों 11100 तक आपकी यह सेलरी पहुंच जाएगी ठीक और इसके अ नमस्कार जैहंद बंदिमात्रम धन्यवाद